डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली अट्टाग टीवी कैनडा में एलेक्शन डिबेट रहनुमाओं के दावे एक दूसरे पतन की इंतखाबाफ के सिलसले में कैनडा भर के तालिमी इदारों में प्री पोलिंग जारी कैनडा में बहुलियाती आलूगी के खिलाफ पैत चार्च टॉरंटो पॉलिस का अफसरों को खुसूसी तर्वियत देने का प्रग्राम तिजारती जंग में शिद्दत अमरीका ने 28 चीनी कामपनियों को ब्लैक लिस्ट कर दिया इरान और साओधी अरब के दर्मयान खूफिया मुझारात का आखास हो चुका है अमरीकी अखबार शाम में तुर्की का मुमकिना आपरेशन अमरीकी फाच का इंखला शुरू हो गया Headlines अपने चानी खबरों की तथील चामल कर लेते हैं इस चौट ब्रेक के बाद Vote for People's Party of Canada. Bring prosperity and freedom. We believe in unity in diversity. Take ownership of Canada for shared values and dreams. We are for giving immigrants the best chance to succeed in Canada. I am Tahir Gora, honored to represent Mrs. Saga Malton Riding for October 21st federal elections. New York Doll programa 1 Cook 1 Support कаксим करेंड़ और इयर चाफ पूंच्ति इनकाइ़ इनकांदेंग हैं लूजड़ा दोस्टीम कर दिछान पूंच्चे कर फूंचे और अफ नपर emoción कर दिव चानिश पूंचे कर दो फसे अनले कर दोले लिदा पूंचे में रूंचे अ लुड़ रखेंज़् आवे का फ्वक्ति Canadians dream do it once, do it right are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? they say anything to get elected so how can you as a voter keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxim Bernier the People's Party of Canada will reduce immigration lower your taxes and fight political correctness it's time for a change on election day try something new Find out more at peoplespartyofcanada.ca पहली बार एक जगा जमा हुए जहां उन्हों ने स्टेज पर कैनेडियन अवाम के सामने खोट को वजीर आजम के बहतरीन इंतखाब के तौर पर पेश किया और एक दूसरे पर तनकीब की लिवरल रानुमा जस्टिन टूडो इखलाकी स्कैंडल से लेकर महुलियात से मुतालिक किये गए बादो के हवाले से अपना दिफा करते नजर आए जब उन्हों ने दुबारा मुन्तकिब होकर अपने वादो के हवाले से गुफटगू की तो मुखालफीन ने उनकी गुजशता हुकूमत के दौरान किये गयना मुकमल वादो की जाने तवज़ा मबजूल कराई यह पहला मौका था जब टूड़ो और कंसरवेटिव रानुमा एंड्रियो शेर इंगलिश मुबासे में आमने सामने हुए इस मौके पर उन्हों ने अपने पेशरू, स्टिफन, पॉपर और इंटेरियो के अहम मंसब प्रिमर डैक पोर्ट के रिकॉर्ड को जारी रखने की कोशिश की और दीगर कंसरवेटिश शक्सियाग के बारे में कुछ कैनेडियन आवाम के मनफी जबात के साथ शेर के जोड़ने की कोशिश की मुबासे के इखताम पर शेर ने टूड़ो को मशवरा दिया कि टूड़ो सूबे के मौामलात में बहुत जादा मशगूल है टूड़ो अंटेरिय को लिबरल लीडर की हैसित से अपनी कोशिशे करें एंडीपी के रहनुमा जगमीद सिंग को देखने वालों की जानब से खुब पजिराई मिली उन्होंने कैमरे में भराय रास देखते हुए वोटर्स को टूड़ो और शेर का हवाला देते हुए का कि मिस्टर डिले और मिस्टर डिनाय के दरमियान इंतखाव करने की जरूरत नहीं है और फिर ये ऐलान भी किया कि शियर वजीर आजम नहीं बनेंगे बलो क्यूबिको के रहनुमा फॉन्सुवा बलाशने का कहना था कि उनकी जमाद से कोई वजीर आजम नहीं बन रहा ताहम उन्हों ने एतिराफ किया कि उनका ये बहतरी मौका है कि मुम्किना दोर पर एकलिती मनजर नामे में ताकत का तावाजन पर करार रहे जब कि वो क्यूबिक में 78 सीटे निकालने के लिए पूर उमीद है पीपल्स पार्टी ऑफ कैनेडा की रहनुमा मैक्संबर नेयर को बरायरास चैलंज किया गया था कि वो इमेगरेशन को हम करने से मुटालिक अपने मौकिफ का दिफा करें इस हकीकत के जवाब में ये तारिकीन वत्न को इमेगरेशन के सता को जोनने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है उसने इमिग्रेशन डेटा और माहिरीन दोनों को जादा तर खलत करार दिया है हम नहीं चाहते के हमारा मुलक यॉरप की तरह हो जहां उन्हें अपने तारिकीन वतन को मर्बूत करने में बड़ी मुश्किल पेश आए महलियात, इमिग्रेशन, बिल 21, टैक्स, चायल कियर, तास्व की रोगठाम जैसे मौजू जेरे बहस रहे हर्जाब पॉलिसी, बेनल अफ़ामी तिजारत, मतवाजन बजट, साबिक पौजियों के खिदमात, सीनियर्स, माहीगीर, किसान और मुकमल अट्लांटिक कैनड़ा के मौजुआत पर वक्त की कमी के सबब मुक्तसित गुफ्तगु की गई जम्राफ के रोज फ्रांसी सी जबान में तमाम छे रहनुमाओं पर मुश्तियल एक और कमिशन के जिरे एतमाम मुबासा हो रहा है जो शायद इस वक्त ये उन्वानाच सामने आएंगे कैनड़ा में एलेक्शन का मौसम है जबके इस सलसले में प्री पोलिंग का अमल चारी है जिसमें कैनड़ा भर में तल्बा एडवान्स पोलिंग स्टेशन पर अपनी राए का इसहार कर रहे हैं ये अमल 9 अक्तूबर तक जारी रहेगा मजीद एहवाल इस रिपोर्ट में कैनड़ा में एलेक्शन का मौसम है जबके इस सलसले में फ्री पोलिंग का अमल चारी है जिसमें कैनड़ा भर में तल्बा एडवान्स पोलिंग स्टेशन पर अपनी राए का इसहार कर रहे हैं ये अमल 9 अक्तूबर तक चारी रहेगा पूरे इंतखाब के दोरान तल्बा क की यूनियन तल्बा को वोट डालने के लिए होसला अफजा ही कर रही है और कैनड़ा के फरडेशन आफ स्टूडिन के टाइम टू बोर्ड मोहिम को जागर कर रही है ताके तालीम के अमूर को इंतखाब में नुमाया करें इलेक्शन कैनड़ा के मताबक 9 अक्तूबर तक कै कालिज ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट तल्बा प्री पोलिंग में हिसा ले सकते हैं इलेक्शन कैनड़ा की जानिब से मुल्क भर में 115 जदीद पोलिंग स्टेशन काइम किये गए हैं 2015 के विफाकी इंतखाबात में कैनड़ा के 70 कैंपस जदीद तरीन पोलिंग स्टेशनों पर 70 हजार से जायत तल्बा ने अपना हक के राही दही इस्तमाल किया था कैनड़ा भर में महालियाती आलूदगी के हवाले से किये जाने वाले एतिजाच की वज़ा से शेहरियों को मुक्तलिफ मकामात पर ट्राफिक जाम का सामना करना पड़ा कैनड़ा भर में महालियाती आलूदगी के हवाले से किये जाने वाले एतिजाच की वज़ा से शेहरियों को मुक्तलिफ मकामात पर ट्राफिक जाम का सामना करना पड़ा इस मोहिम की सरबराही करने वाला गुरुप जिसे एकस्टेंटन रिबिलियन या एकस आर के नाम से जाना जाता है अब वो हवा की हंगामी सूरत की जाने तबज्जा मुबजूल कराने की कोशिश कर रहा है एकसार मुझाहिरी ने इस मोहिम के लिए पूरी दुनिया के सार्ट पुलों को निशाना बनाया और ब्लॉक कर दिया जिसको उन्हों ने बिर्ज आउट का नाम दिया है इसी तरह के अतिजाज लंदन, जन्मनी, आॉस्ट्रिया, स्पिन, न्यूजिलेंड, हॉलन और आॉस्ट्रिया में देखने में आए एक खुले खत में XR के वेंट कोवर्ड धड़े ने कहा है कि वो लोगों की रोज मरा की जिंदगी गुजारने में रुकावट पैदा नहीं करना चाहते लेकिन इस गुरूप को कोई दूसरा रास्ता नहीं नजर आता है इस सलसले में टॉरॉंटो में ब्लोर वाया डैक ब्रिच से लेकर डैनफोर्ट और कैंबरिज एवेन्यू के करीब मुझाहरीन जमा हुए जिन होने मुबहिना तोर पर धरना देने का इरादा किया जबके इस दौरान कई मुझाहरीन को गिरिफतार भी किया गया टॉरॉंटो से खबर शामल करेंगे आपको बताएं टॉरॉंटो पुलिस सर्विस अपने अफसरों को बहतर तर्बियत देने का वादा कर रही है ताके वो जहनी सहत के बहरानों और किसी बुरी लत का सामना करने वाले लोगों से हमदर्दी से पेश आएं मस्कूरा सर्वि से एक नई हिकमते अमली के तहद शुरू की गई है यह हिकमते अमली शहर के पुलिस सर्विस बोर्ड उसकी साफ़ता जहनी सहत की जहली कमेटी और हार्जी मुशावरती पैनल के साथ तयार की गई थी पुलिस हुकाम का कहना है किस सर्विस के तहद सर्विस आफिसों की तर अमरीका और चीन के दर्मयान तिज़ारती जंग में शिद्द आ गई अमरीका ने अटाइस चीनी कामपनियों को बलाक लिस्ट कर दिया अमरीका और चीन के दर्मयान तिज़ारती जंग में शिद्द आ गई अमरीका ने अटाइस चीनी कामपनियों को बलाक लिस्ट कर दिया तफसिलात के मताबक अमरीका ने जिन चीनी कमपनियों को ब्लैक लिस्स किया है उन में वीडियो निगरानी मस्वाद बनाने वाली मारूफ कमपनी हाइक वीजन भी शामल है खेर मुलकी खबरसाइदार के मताबक अमरीकी हुकाम का कहना है कि संग क्यांग में इनसानी हकोगी पामालियों पर पाबंदी आयद की गई उन पाबंदियों के बाद दोनों ममाले के दरमयान कशीदगी में मजीद अजाफा हो गया है चीनी कमपनियों पर अमरीकी मसनुआत की खरीदारी पर भी बाबन्दी आइद कर दी गई चीनी कमपनियों मसनुआत की खरीदारी के लिए वाशिंट Aunque इस रिपौड़ में अमरीकी अखबार ने दावा किया है कि एरान और साओधिय अरब के दर्मियान खूफिया मुझारात का आगास हो चुका है मुझारात अगरचे बिलवास्ता हैं लेकिन इसके बावजूद उसे शांदार पेश्रक्त कहा जा सकता है मजीद चानेंगे इस रिपोर्ट में अमरीकी अखबार ने दावा किया है कि एरान और साओधिय अरब के दर्मियान खूफिया मुझारात का आगास हो चुका है मुझारात अगरचा बिलवास्ता हैं लेकिन उनके बावजूद उसे शांदार पेश्रक्त कहा जा सकता है अगरचे बिलवास्ता हैं लेकिन इसके बावजूद उसे शांदार पेश्रक्त कहा जा सकता है क्योंकि चन्द हफ़तों खबल ही इल्जामात और सकत बयानात की शदीद जंग जारी थी और साओधिय अरब की तेल की तंसिबात पर हमला हुआ जिसके बाद सूरत हाल तीजी से बिगरती नजर आई रिपोर्ट में कहा गया है कि 14 सितंबर के हमने के बाद अमरीकी सदर डॉनल्ड टरम्प की जानब से इरान के खलाफ कारवाई से इंकार के बाद ही साओधिय अरब ने मस्ला हल करने के लिए अपनी कोशिशें शुरू कर दी थी अखबाद के मताबक एरान ने हमेशा से ही साओधिय अरब को अमरीका और इसराइल से दूर रखने की कोशिश की है लेकिन साओधिय तेल तनसीबाद पर हमलों के बाद टरम्प की जानब से इरान के खलाफ फौजी का रवाई से इंकार की वज़ा से लगता है कि इरान साओधिय मुजाकराफ के नी अमीद की किरन पैदा हुई है शाम में कुर्द मलेशिया के खलाफ तुर्की के ऑपरेशन के ऐलान के बाद अमरीकी फौज का तुर्क सरहत से इंकलाश शुरू हो गया जबके तुर्की की जानब से ऑपरेशन का आगास किसी भी वक्त शुरू हो सकता है मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में शाम में कुर्द मलेशिया के खलाफ तुर्की के ऑपरेशन के ऐलान के बाद अमरीकी फौज का तुर्क सरहत से इंकलाश शुरू हो गया जबके तुर्की की जानब से ऑपरेशन का आगास किसी भी वक्त शुरू हो सकता है गयर मुल्की मीडिया के मताबक तुर्की की जानब से शाम के शुरू हो सकता है उनका कहना था कि तुर्क पौश तयार है मैं हमेशे एक महावरा कहता हूँ कि हम किसी भी रात खबरदार किये बगएर आ जाएंगे तुर्क सदर का कहना था कि उन दैशितगर्द गुर्पों के खतरात वरदाश करने का अब कोई सबाल पैदा नहीं होता तुर्क वजीरे खारजा ने भी सोशल मीडिया पर जारी बायान में कहा है कि वो मुल्की सलामती और बका के लिए खत्ते से दैशितगर्दों के खात्मे के लिए पुरहसम है इसे के साथ ही टाग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीब ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे टाग टीवी